ये वीडियो क्लास ट्वेल्व के लिए बनाया जा रहा है, वो भी साइंस साइड के लिए। यदि देखा जाए साइंस साइड के लिए तो कितने आपके सब्जेक्ट होते हैं। Number one Hindi, number two English, number three physics, number four chemistry और नंबर फाइव ऑप्शनल होता है। साइंस साइड में एक बायो होता है और एक मैथ होता है। तो यहाँ पे बायो वालों के लिए हम बता रहे हैं। तो मैथ वालों के लिए अलग से एक वीडियो बनाया जाएगा, वो वहाँ पे आप जाकर देख सकते हैं। यहाँ पे मैं बताने वाला हूँ Physics, केमिस्ट्री और बायो के, कि Physics, केमिस्ट्री, बायो के आप कैसे करके 50% Marks आराम से उठा सकते हैं। बचा दो सब्जेक्ट, हिंदी और इंग्लिश। तो हिंदी और इंग्लिश में आप कम से कम 25% Marks आप पा सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी से। तो आप 25% Marks पाने के लिए हमारे दूसरे वीडियो को देखिएगा जो मैं अभी बनाने वाले हैं। तो उम्मीद करते हैं वो आपको समझ में आ जाएगा 25% Marks कैसे पा सकते हैं। लेकिन यहाँ आज की वीडियो जो है वो है Physics, केमिस्ट्री और बायो के लिए। Physics, केमिस्ट्री, बायो के लिए आप 70% से एबव Marks पा सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी से, मात्र 15 दिन के तैयारी में। इतना सिंपल सी तैयारी करके आप 70% Marks एबव कैसे पा सकते हैं, चलिए पूरी वीडियो को बताते हैं। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप पूरी वीडियो देखेंगे तो समझ में आएगा, यदि आप आधी वीडियो को देखकर चले जाते हैं तो क्लियर समझ में नहीं आएगा। नंबर वन, बहुविकल्पीय प्रश्न एवं लघुत्तरी। इसमें 62 क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो एक नंबर के होते हैं। आप इसे पूरे करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि एक एक नंबर वाले क्वेश्चन बहुत ही छोटे होते हैं। आप इसे पूरा करने की कोशिश कीजिएगा। मैं पहले आपको सूचित कर दें, आप हमेशा लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ने की कोशिश कीजिए, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन यदि पढ़ते हैं तो उसमें आपके शॉर्ट क्वेश्चन और लघुत्तरी, अति लघुत्तरी, बहुविकल्पी सभी उसमें आ जाते हैं, क्योंकि लॉन्ग क्वेश्चन के ही सभी क्वेश्चन बने बनाए जाते हैं। यहाँ पे बहुविकल्पी क्वेश्चन के 62 क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो भी एक Marks के। तो आप इसे पूरे करने की यदि कोशिश करते हैं तो बहुत अच्छा नंबर पा सकते हैं। चलिए हम मान लेते हैं आप यहाँ पे 55 क्वेश्चन सही कर देते हैं, तो इससे आपको कितने परसेंट मिल जाएंगे? इससे आपको 11% मिल जाएंगे आराम से। नंबर टू, लघुत्तरीय प्रश्न की बात करते हैं।
इससे 50 क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो दो नंबर के क्वेश्चन होते हैं। आप इसे भी पूरा करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि आप लॉन्ग क्वेश्चन यदि पढ़े रहते हैं तो आपको समझ में आ सकता है कि 50 क्वेश्चन कैसे आराम से कर सकते हैं। ये मैं Physics, केमिस्ट्री और बायो तीनों की कंबाइंड करके बता रहा हूँ। मान लेते हैं आप 50 क्वेश्चन में कम से कम 80 नंबर Marks पा सकते हैं। वो कैसे पा सकते हैं, इसकी मैं तैयारी अभी आगे बताने वाला हूँ कैसे पा सकते हैं। मान लेते हैं 80 परसेंट आप Marks पा गए तो इससे आपको 16 परसेंट Marks बन जाएंगे। ये कैसे पॉसिबल है? केवल लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ने से ही ये पॉसिबल हो सकता है। अब आप समझेंगे 100 नंबर के क्वेश्चन में 80 नंबर लाना बहुत बहादुरी होगी। जी हाँ, बहादुरी हो जाएगी, क्योंकि मैं इसका लॉन्ग क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं जो उसी से केवल पूछे जाएंगे। मैं यहाँ पे 50 क्वेश्चन ऐसा तैयार करके रखा हूं जिससे आप पढ़ लेंगे तो आप उसमें से ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बाहर से नहीं मिलेंगे। नंबर तीन, विस्तृत उत्तरीय प्रश्न, जो कि लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन होते हैं। इसमें 12 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Physics में तीन Marks के होते हैं और केमिस्ट्री में भी तीन Marks के होते हैं। यदि बायो की बात करें तो वो पाँच Marks के होते हैं लॉन्ग क्वेश्चन, केवल एक क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। तो टोटल चौवालीस Marks के पूछे जाते हैं Physics, केमिस्ट्री और बायो के लिए। यदि आप इसमें 25 नंबर भी ले लेते हैं तो आपके 5 परसेंट यहाँ पे Marks बन जाएंगे। यदि आप सभी को काउंट करते हैं कि आपने बहुविकल्पी में कितना परसेंट पाया, 11 परसेंट, लघुत्तरी में कितना पाया, 16 परसेंट, दीर्घोत्तरी में कितना परसेंट पाया, 5 परसेंट। इन सभी को यदि काउंट करते हैं तो आपके टोटल 32 परसेंट Marks मिल जाएंगे। और प्रैक्टिकल की बात करें तो कम से कम आपको 17 80 परसेंट तो मिलना ही मिलना है। तो 80 परसेंट यदि इसको भी काउंट करते हैं तो आपके total 50 percent marks physics, chemistry और बायो से मिल जाएंगे, वो भी बहुत ही आसान से। बात करें 50 परसेंट के बाद 25 परसेंट या 30 परसेंट या इसके ऊपर कैसे Marks पाएंगे, तो वो बचा है दो सब्जेक्ट, हिंदी और इंग्लिश। उसमें आप 25 परसेंट Marks आसानी से पा सकते हैं, बहुत ही सिंपल तरीके से। तो ये कैसे पॉसिबल हो सकता है, इसको देखने के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ पे लिंक दिया गया है हिंदी और इंग्लिश के लिए, उसको देखकर 25 परसेंट Marks से अधिक पा सकते हैं।